शिक्षा ये इंसान का व्यक्तिमत्व विकास और उनके गुणवत्ता द्वारा सामाजिक और राष्ट्रीय विकास का एक अहम जरिया है। हमारा प्यारा भारत लोक संख्या के मामले में विश्व में दूसरे स्थान पर है और उसमें से लगभग 50% से भी ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिनका एज 25 साल या फिर उससे कम है। उनके लिए उच्च गुणवत्ता वाले शैक्षिक अवसर ही हमारे प्यारे भारत का भविष्य निर्धारित करेंगे। 29 जुलाई 2020 को भारतीय सरकार द्वारा भारतीय शिक्षा व्यवस्था यानी कि education system में ऐतिहासिक बदलाव करने का निर्णय लिया गया और यकीनन अगर ये बदलाव आने वाले आजमाइशों में कामयाब रहे तो भारतीय शिक्षा बुलंदी के नए दौर में कदम रखेगी। इन बदलावों के बारे में हम तफसील में जरूर जानेंगे, लेकिन इससे पहले हमें जानना होगा हमारे current education system के बारे में। आप सभी ने कभी ना कभी किसी ना किसी माध्यम से इसकी आलोचना तो सुनी ही होगी, इसीलिए ये जानना बेहद जरूरी है कि इसकी नींव क्या है, किस आधार पर इसको बनाया गया, ताकि इसके रूट कॉज को हम जान सके और ये जो न्यू education policy लागू की जाने वाली है इसके परिणामों को सही मापदंड से माप सके। इस विषय को हम दो वीडियोस में देखेंगे। इस वीडियो में हम देखेंगे हमारे education system की आज तक के इस सफर के बारे में। हमारे प्यारे भारत में शिक्षा के प्रति रुझान प्राचीन काल से ही देखने को मिलता है। यही प्राचीन और शाश्वत ज्ञान और विचारों की विरासत ने ही इस नए education policy की नींव रखने में एक मार्गदर्शक का काम किया। प्राचीन काल में शिक्षा लेने का मतलब बस पैसे कमाने के लिए ज्ञान लेना ऐसा नहीं था, बल्कि सर्वांगीण विकास और आध्यात्मिक स्तर पर खुद की खोज करना था। प्राचीन काल में गुरुकुल, आश्रम और बौद्ध मठों में शिक्षा दी जाती थी। तत्कालीन शिक्षा केंद्र नालंदा, तक्षशिला, वल्लभी इन जैसे विश्वस्तरीय यूनिवर्सिटीज ने उनके मल्टीडिसिप्लिनरी एजुकेशन, रिसर्च, महान विद्वान इनके द्वारा एक ऊंचा स्थान हासिल किया। मध्यकालीन भारत में मुगल साम्राज्यों के दौरान मदरसों का निर्माण कराया गया था। आधुनिक और पाश्चात्य शिक्षा जिसकी हम पढ़ाई अब तक करते आ रहे हैं, इसकी शुरुआत ब्रिटिशों के ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारत में की गई थी और यहाँ से ही भारतीय education system को एक आकार में ढालने की शुरुआत हुई। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के चलते जब ब्रिटिश भारत में आए तब उनके सामने सबसे बड़ी दिक्कत थी यहाँ की भाषा और संस्कृति में विविधता। इसीलिए उनके द्वारा संस्थाएं और यूनिवर्सिटीज बनाए गए, जिनका असल मकसद था यहाँ की संस्कृति और इतिहास का अभ्यास करना।
और फिर नाम आता है थॉमस मैकॉले। इन्होंने भारत का अध्ययन किया और मिनट टू इंडिया इस रिपोर्ट को ब्रिटिश पार्लियामेंट के सामने रखा, जिसमें इंग्लिश के महत्व पर जोर दिया गया था। और फिर लागू हुआ इंग्लिश एजुकेशन एक्ट 1835, ताकि ब्रिटिश और भारतीयों के बीच की दूरी को भरा जा सके। मैकॉले के हिसाब से एजुकेशन शुड बी यूटिलिटेरियन, यानी शिक्षा उपयोगितावादी होनी चाहिए। और उसी के हिसाब से स्टेम यानी science, technology, engineering and mathematics इनके ऊपर आधारित education system को बनाया गया और बाकी सब विषयों को काफी कम महत्व दिया गया, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी क्लर्क चाहती थी जो क्रिएटिविटी को भूलकर डेस्क पर बैठकर काम करें। कुछ सुना हुआ लग रहा है ना, क्योंकि आज भी हम वही कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हमारे पास टैलेंट नहीं है। आईआईटी इस लफ्ज को सुनते ही बड़ा ही फक्र महसूस होता है और इसके जैसे कई और यूनिवर्सिटीज हैं जो एक क्वालिटी एजुकेशन देते हैं। एक बार एक अमेरिकन न्यूज ब्रॉडकास्टर ने आईआईटीज को इंट्रोड्यूस करते हुए कहा था, we import oil from Saudi Arabia, cars from Japan, TV from Korea, whisky from Scotland and smart people from India. इन मुद्दों के आधार पर हम education system के खामियों के बारे में जान सकते हैं। सबसे पहला है सिलेबस के आधार पर पढ़ाई। आप क्यों और क्या पढ़ाई कर रहे हैं, जो आप पढ़ रहे हैं उसका कहाँ और कैसे इस्तेमाल करना है, क्या स्टूडेंट्स इस सवालों का जवाब दे सकते हैं? और ये उस समय की बात है जब आप घर बैठकर आराम से इंटरनेट का इस्तेमाल कर रहे हैं। इस सब की असल वजह है हमारी education system, जो कि मेमोराइजिंग पे आधारित है, ना कि अंडरस्टैंडिंग पे। इसीलिए अगर आप सिलेबस के आधार पर पढ़ाई कर रहे हैं, जिसका सिर्फ और सिर्फ मतलब है पास होने के लिए जानकारी जमा करना, तो इस कॉम्पिटिटिव दुनिया में आपका आउटडेटेड होना लाजमी है। दूसरा है आर्ट एंड स्पोर्ट। ये अभिन्न अंग है जो हम इंसानों को इंसान बनाते हैं, लेकिन इसके बावजूद हमारे education system में इसे ना के बराबर महत्व दिया जाता है। कई दशकों से हम ये हायरार्की देखते आ रहे हैं। सबसे ऊपर है स्टेम यानी science, technology, engineering and mathematics. उसके बाद आता है ह्यूमैनिटेरियन सब्जेक्ट्स यानी अर्थशास्त्र, भूगोल, इतिहास आदि। और सबसे निचले स्तर पर आर्ट्स, क्योंकि यहाँ पे क्रिएटिविटी को बहुत ही कम महत्व दिया जाता है। इसीलिए हमें पता ही नहीं होता कि हम कितने क्रिएटिव हैं।
तीसरा और आखिरी, डिसिप्लिन रिक्वायर्स पनिशमेंट। हमारे education system में गलती करना मना है और अगर गलती से भी गलती हो जाए तो उसे सजा का सामना करना पड़ता है, लोगों द्वारा उसे कोसा जाता है। हमें समझना बेहद ज़रूरी है कि क्रिएटिविटी की नींव ही है गलती होना, उस गलती से सीखना और आगे जाके नई गलतियों का सामना करना, उनसे सीखना। इन सभी कारणों की वजह से बड़े ही संजीदा नतीजों का हमें सामना करना पड़ता है। आंकड़ों के अनुसार ज़्यादातर भारतीय एजुकेटेड यूथ एम्प्लॉयबल ही नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि सारे ही अनएम्प्लॉयबल हैं, बल्कि दूसरी तरफ जो लोग काबिल हैं वो दुनिया के टॉप मोस्ट कंपनी को चला रहे हैं। आईआईटीज और उसके जैसे कुछ गिने चुने इंस्टीट्यूट्स हैं जो एक क्वालिटी और मल्टीडिसिप्लिनरी एजुकेशन देते हैं। वो एक जरिया है सामान्य लोगों को अपने जीवन में एक मकाम हासिल करने का, लेकिन उसमें एडमिशन लेने की एक अलग ही रेस है, एक अलग ही स्ट्रेस है और उसका नतीजा ये है कि हमारा प्यारा भारत यूथ सुसाइड में विश्व में सबसे ऊपर है, जहां पर प्राइवेट ट्यूशंस एक ग्रोइंग बिजनेस बन रहा है। अगर खेल की बात करें तो अब तक के इतिहास में भारत ने ओलंपिक में 28 मेडल जीते हैं, तो दूसरी तरफ अमेरिका, चीन जैसे देश हर ओलंपिक में 100 से भी ज़्यादा मेडल जीत लेते हैं। ये कुछ महत्वपूर्ण मुद्दे हैं जिनके मद्देनजर कोई भी education system होनी चाहिए और इसी के आधार पर ये जो new education policy 2020 को लागू किया जाने वाला है, इसके परिणामों को हम माप सकते हैं। इसीलिए अगले वीडियो में हम जानेंगे इसी न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हर एक पहलू के बारे में।